ज़िंदगी भी बड़ी अजीब है, कभी हंसाती है तो कभी रुलाती है। ज़िंदगी भी बड़ी अजीब है, कभी हंसाती है तो कभी रुलाती है। लेकिन यकीन मानिए, जो ज़िंदगी की भीड़ में खुश रहता है, जो ज़िंदगी की भीड़ में खुश रहता है, ज़िंदगी उसी के आगे सर झुकाती है, ज़िंदगी उसी के आगे सर झुकाती है। आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। आप सभी भावी व्याख्याताओं को मेरा नमस्कार। सबसे पहले करेक्शन हम करना चाहेंगे। क्वेश्चन नंबर टू जो है ecology environment MCQs series से, निम्नांकित में से जैव आवर्धन का कारण किसे माना जाता है? तो जल्दबाजी में मैंने ऑप्शन बी यहाँ पर आप लोगों को बता दिया था, तो आप लोग भी जल्दबाजी ना करें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सोल्व करने में, क्योंकि गलतियाँ हो जाती है। मेरे से भी ये गलती हो गई कि यहाँ पर पारा भी ऑप्शन में दे रखा है। अगर पारा ऑप्शन में ना होता तो आंसर हमारा डीडीटी हो जाता, लेकिन पारा ऑप्शन में है तो आप यहाँ पर आंसर लगाएंगे ए व बी दोनों, क्योंकि बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन हैवी मेटल्स के द्वारा, पेस्टिसाइड्स के द्वारा और डीडीटी के द्वारा, इंसेक्टिसाइड्स के द्वारा दिखाया जाता है। तो ये आप बिल्कुल इसे आप करेक्ट कर लेना सबसे पहले। उसके बाद आज की जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सीरीज है वो Ethology एनिमल बिहेवियर पे मैं शुरू करने वाला हूँ। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने पढ़ता हूँ। प्राणी के व्यवहार के वैज्ञानिक अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो बिल्कुल प्राणी के व्यवहार के वैज्ञानिक अध्ययन को हम इकोलॉजी, Ethology, एंथ्रोपोलॉजी या फिजियोलॉजी, तो बिल्कुल Ethology हम कहेंगे, एनिमल बिहेवियर हम कहेंगे। एनिमल बिहेवियर की ये डिफाइन हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर टू के आगे हम बात करते हैं। प्राणियों के इनके वातावरण के सापेक्ष अध्ययन को क्या कहते हैं? तो बिल्कुल Ethology जो है वो इकोलॉजी से भी जुड़ी हुई है और प्राणियों का उनके वातावरण के सापेक्ष अध्ययन इकोलॉजी कहलाता है। तो ये इकोलॉजी की डिफाइन भी आप यहाँ पर राइट कर लेंगे। Ethology निकटतः संबंधित है, Ethology निकटतः संबंधित है कार्यिकी से, फिजियोलॉजी से, अंतःस्राविकी से, एंडोक्राइनोलॉजी से, आनुवंशिकी या जेनेटिक्स से या उपरोक्त सभी से। तो बिल्कुल Ethology सभी से संबंधित है, आपस में सभी इंटरकनेक्टेड है। मानव व्यवहार पर सर्वप्रथम आलेख प्रस्तुत करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या था? एबिनगॉस, ऑस्कर हैनरॉथ, निकोटिन बर्जन और पावलोव। तो बिल्कुल आप याद रखेंगे, मानव व्यवहार पर सर्वप्रथम आलेख प्रस्तुत करने वाले वैज्ञानिक का नाम था आपका एबिनगॉस। डायरेक्ट आपको याद रखना है। मनोवैज्ञानिकों की श्रेणी में सम्मिलित किए जाते हैं skinner, वॉटसन, पावलोव, इन सभी ने बहुत सारे मनोवैज्ञानिक एक्सपेरिमेंट किए हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। सभी जो है वो मनोवैज्ञानिकों की श्रेणी में सम्मिलित किए जाते हैं।
डार्विन ने अपनी किस पुस्तक में जंतु व्यवहार पर विशेष ध्यान नहीं दिया था? तो आप क्वेश्चन को ढंग से पढ़ेंगे, जल्दबाजी ना करेंगे कि डार्विन ने अपनी किस पुस्तक में जंतु व्यवहार पर ध्यान नहीं दिया था। तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में, expression of emotions in man and animal, descent of man, उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल आप ध्यान देंगे कि डार्विन ने एनिमल बिहेवियर पर भी किताबें लिखी थी और वो किताबें आपकी expression on emotion in man and animals और डिसेंट ऑफ मैन है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में डार्विन ने विकासवाद का सिद्धांत प्रस्तुत किया था, नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी दी थी। तो डार्विन ने इस पुस्तक में जंतु व्यवहार पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था। तो आपका आंसर हो जाएगा ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। व्यवहारिकी के पिता कहलाते हैं या जंतु व्यवहारिकी के जो फादर हैं वो किन्हें कहा जाता है? ऑस्कर हाइनरोथ को, कॉनराड लॉरेंज को, कार्ल वॉन फ्रिश को या निकोटिन बर्जन को। तो आप यहाँ पर आंसर लगा लेंगे बी, कॉनराड लॉरेंज को व्यवहारिकी के पिता कहा जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर एट की हम बात करते हैं। मधुमक्खियों में संचार संस्थान का सर्वप्रथम विस्तृत अध्ययन किया है Carl von Frisch, Nicotinbergen, Konrad Lorenz, Oscar Heinroth. तो बिल्कुल मधुमक्खियों में जो संचार है, कम्युनिकेशन है, उसका विस्तृत वर्णन करने वाले थे कार्ल वॉन फ्रिश। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आ सकता है। किंग सोलोमन रिंग्स नामक पुस्तक के रचयिता, किंग सोलोमन रिंग नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? Charles Darwin, Oscar Heinroth, Konrad Lorenz, Carl von Frisch. तो ये किंग सोलोमन रिंग जो पुस्तक है वो कॉनराड लॉरेंज के द्वारा लिखी गई है। बिल्कुल आप कॉनराड लॉरेंज आंसर लगा लेंगे। निम्न में से सहज व्यवहार है साइकिल चलाना, पैदल चलना, कंप्यूटर पर खेलना, हंसना। तो जो सहज व्यवहार है वो हो जाएगा आपका हंसना, लाफिंग। बिल्कुल आप यहाँ पर लाफिंग लगा लेंगे सहज व्यवहार में। ग्रे लेग गूज के द्वारा बड़े आकार के अंडों को सेना उदाहरण है। जो ग्रे लेग गूज होता है वो अपने अंडों को छोड़कर बड़े आकार के अंडों को इंक्यूबेट करने लगता है। तो ये किस प्रकार का उदाहरण है? तो चिन्ह उद्दीपन है, श्रवण उद्दीपन है, अधिसामान्य उद्दीपन है या रासायनिक उद्दीपन है। तो बिल्कुल वो अपने छोटे अंडों को छोड़कर बड़े अंडों को सहरा, तो बिल्कुल ये सुपर नॉर्मल स्टिमुलाई या अधिसामान्य उद्दीपन हो जाएगा। तो इसका आंसर डिस्टेंस आप लगा लेंगे सी वाला, इसका आंसर हो जाएगा सुपर नॉर्मल स्टिमुलाई। ये एक सुपर नॉर्मल स्टिमुलाई है जिसमें छोटे स्टिमुलस को छोड़कर बड़े स्टिमुलस पर ध्यान दिया जाता है। प्राणी के द्वारा विशिष्ट कार्य करने की तत्परता इसकी कहलाता है, इसकी क्या कहलाता है ना? प्राणी के द्वारा विशिष्ट कार्य करने की जो तत्परता है वो उसका कौन सा गुण कहलाता है? तो अभिप्रेरण कहलाता है, चिन्ह उद्दीपन कहलाता है, फिक्स्ड एक्शन पैटर्न कहलाता है या सहज मोचन प्रणाली कहलाता है। तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, ये आंसर हो जाएगा अभिप्रेरण कहलाता है या मोटिवेशन कहलाता है। प्राणी के द्वारा विशिष्ट कार्य करने की तत्परता को हम मोटिवेशन कहेंगे।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के आगे हम बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारे पास ए एस सी के अधिक होने पर निम्न में से कौन सा कथन सत्य होगा? ए एस सी की फुल फॉर्म है एक्शन स्पेसिफिक एनर्जी। तो फेप का प्रदर्शन नहीं होगा, FAP will not be exhibited. FAP के प्रदर्शन के लिए कम एस एस या कम साइन स्टिमुलस की आवश्यकता होगी। एस एस मतलब साइन स्टिमुलस। फेप के प्रदर्शन के लिए अधिक साइन स्टिमुलस की आवश्यकता होगी, फेप के प्रदर्शन के लिए एस एस की आवश्यकता नहीं होगी। तो बिल्कुल डियर स्टूडेंट्स, आप यहाँ पे देखिए एक्शन स्पेसिफिक एनर्जी के अधिक होने पर अगर एनर्जी अधिक होगी तो फेप के प्रदर्शन के लिए बहुत ही कम साइन स्टिमुलस लगेगा। तो जो फिक्स्ड एक्शन पैटर्न है वो कम साइन स्टिमुलस पर भी प्रदर्शित हो जाएगा एक्शन स्पेसिफिक एनर्जी के अधिक होने पर। तो वही चीज़ है, जब जब एनर्जी अधिक होगी तो बिल्कुल जो चीज़ होनी है वो कम स्टिमुलस पर ही हो जाएगी। निकोटिन बर्जन नामक वैज्ञानिक ने अधिगम से संबंधित प्रयोग प्राणियों पर किए। तो निकोटिन बर्जन एक फेमस इथोलॉजिस्ट था और इसने अपने सारे जो प्रयोग किए हैं, पहला ऑप्शन है चूहे पर, फल मक्खी पर, ततैया पर, मधुमक्खी पर। तो बिल्कुल ततैया या वास्प पर इसने अपने बहुत सारे प्रयोग किए हैं। अध्यंकन की अवधारणा का प्रतिपादन करने वाले वैज्ञानिक का नाम आप लोगों को बताना है। तो जो अध्यंकन है या इम्प्रिंटिंग है उसकी अवधारणा देने वाले वैज्ञानिक कौन है? तो पहला ऑप्शन है Konrad Lorenz, Karl von Frisch, Nicotin Bergen, Pavlov. तो इम्प्रिंटिंग की अवधारणा देने वाले आपके हो जाएंगे कॉनरेड लॉरेंज। सबसे सरल प्रकार का अधिगम है अध्यंकन या इम्प्रिंटिंग, चिर प्रतिष्ठित प्रानुकूलन, क्लासिकल कंडीशनिंग, जांच एवं भूल विधि, trial and error method of learning और स्वाभाविकरण। तो बिल्कुल आप ऑप्शन देखेंगे तो सबसे सरल प्रकार का जो अधिगम हो जाएगा वो हैबिचुएशन हो जाएगा या स्वाभाविकरण हो जाएगा। हैबिचुएशन जिसमें हम स्वभाव की या हैबिट की बात करते हैं, हैबिट जो बन जाती है। बिल्लियों पर जांच एवं भूल अधिगम के प्रयोग करने वाले वैज्ञानिकों का नाम क्या है? तो बिल्कुल बिल्लियों पर जांच एवं भूल अधिगम के प्रयोग करने वाले वैज्ञानिक का नाम पावलोव, skinner, वाटसन या Thorndike. तो बिल्कुल यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा skinner ने बिल्लियों पर जांच एवं भूल अधिगम के प्रयोग किए हैं। Thorndike की यदि हम बात करें तो Thorndike ने insight learning के ऊपर जो प्रयोग Gorilla के ऊपर किया है, उसने Gorilla को एक कमरे में बंद कर दिया या एक पिंजरे में बंद कर दिया और उस पिंजरे में कुछ ब्लॉक्स रख दिए और ऊपर की तरफ केले लटका दिए। तो जो Gorilla होता है उन ब्लॉक्स को एक के ऊपर एक जमा कर केले तक अपना हाथ पहुंचा लेता है और केला लेकर खा लेता है। तो ये insight learning Thorndike ने बताई थी, ये आप याद रखेंगे, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। जांच एवं भूल विधि से अधिगम अर्जित करने वाले प्रयोगों में लिए जाने वाले उपकरण प्रायोगिक सामग्री का नाम क्या है? तो जांच एवं भूल विधि में, ट्रायल और एरर मेथड में हम मेज, डायरेक्ट आप आंसर लगा देंगे, मेज का प्रयोग किया जाता है। जंपिंग बॉक्स नहीं होगा, चेस नहीं होगा, रॉक फॉर जंपिंग भी नहीं होगा। वैज्ञानिक पावलो कौन से स्थान के रहने वाले थे? तो डायरेक्ट आप याद रखेंगे, पावलो का संबंध जो है वो रशिया से है, डायरेक्ट आपको याद रखना है। जटिल प्रकार के जंतु व्यवहार के घटक हैं, कॉम्प्लेक्स एनिमल बिहेवियर के कंपोनेंट आपको बताना है। उत्कंठित, निष्पादन या उपरोक्त दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं, तो दोनों हो जाएंगे, उत्कंठित और निष्पादन। ये अवधारणा देने वाले आपके वॉलेस क्रेग थे और बिल्कुल आप जटिल प्रकार के जंतु व्यवहार में दोनों घटक याद रखेंगे, उत्कंठित घटक और निष्पादन। यानी उत्कंठित का मतलब है कि सबसे पहले गोल को डिसाइड किया जाएगा कि गोल क्या है, और जब गोल की प्राप्ति हो जाएगी तो वहाँ पर एक विशेष क्रिया का निष्पादन किया जाएगा। तो ये जटिल प्रकार का एक जंतु व्यवहार होता है। जंतु व्यवहार की धारणाएं किस वैज्ञानिक द्वारा प्रतिपादित की गई थी? Wallace Craig, Carl von Frisch, Konrad Lorenz, Nicotin Bergen, उपरोक्त सभी। तो आपका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। सभी वैज्ञानिकों ने जंतु व्यवहार की धारणाएं प्रस्तुत की है। हंसों द्वारा अंडों में घोंसलों में पहुंचाने का प्रयोग द्वारा किया गया था। हंसों द्वारा अंडों को घोंसलों में पहुंचाने का जो प्रयोग है वो किसके द्वारा किया गया था? तो हंसों द्वारा अंडों को घोंसलों में पहुंचाने का जो प्रयोग है वो कॉनरेड लॉरेंज ने किया, निकोटिन बर्जन ने किया, कार्ल वॉन फ्रिश ने किया, सलीम अली ने किया। तो बिल्कुल आप यहाँ पर ध्यान देंगे, इसका आंसर आपका हो जाएगा कॉनरेड लॉरेंज। तो आप आंसर यहाँ पे लगा देंगे कॉनरेड लॉरेंज, जो कि आपका एक उत्कंठित निष्पादन व्यवहार का भी उदाहरण है, जो अपन ने ऊपर वाला प्रश्न देखा है। जंतु में व्यवहारिक सूचनाएं निम्न प्रकार से प्रेषित होती है। वंशागत, अंतर्जात, केवल ए, ए व दोनों। तो जंतुओं में जो व्यवहारिक सूचनाएं हैं वो वंशागत और अंतर्जात दोनों ही प्रकार से प्रेषित होती है। अंतर्जात स्वाभाविक व्यवहार का उदाहरण है, अंतर्जात स्वाभाविक व्यवहार का उदाहरण नहीं है। क्वेश्चन को फिर से मैं पढ़ता हूँ, मैंने जल्दबाजी में उसे उदाहरण है पढ़ लिया था, नहीं है। तो प्रणय निवेदन व्यवहार एक अंतर्जात स्वाभाविक व्यवहार है। मानव द्वारा भाषा का सीखना नहीं है, संगम व्यवहार है, घोंसला निर्माण व्यवहार है। तो बिल्कुल अंतर्जात स्वाभाविक व्यवहार जो है मानव द्वारा भाषा का सीखना नहीं है, ये एक लर्निंग व्यवहार है, अधिगम होता है। संकेत उद्दीपन का उदाहरण है स्टिकल बैक मछलियों में लड़ाई अनुक्रिया, बिल्कुल लाल रंग के लिए आपने देखी होगी, लाल रंग पर स्टिकल बैक जो है वो विशेष लड़ाई अनुक्रिया दिखाती है। यूरोपियन रोबिन चिड़ियों में क्षेत्रीय संबंध थ्रीट या तर्जन अनुक्रिया, इसमें भी लाल रंग प्रभावी होता है। लाल रंग के चिड़ियाओं को जो विशेष नर चिड़ियाएं हैं वो अपने क्षेत्र में प्रवेश नहीं करने देती है। लाल रंग के धब्बे वाली। नवजात सामुद्रिक गल पक्षियों में भोजन संबंधी विनय अनुक्रिया। तो ये सब मॉडल के ऊपर संकेत उद्दीपन के द्वारा बताए गए एग्जाम्पल्स है, तो सभी उपरोक्त सभी आप बता देंगे।
ऑयस्टर कैचर नामक पक्षी में व्यवहार पाया जाता है। ऑयस्टर कैचर में अधिप्रसम, निर्मुक्तक, निर्वात व्यवहार, संकेत उद्दीपन, निश्चित व्यवहार, प्रतिमान। तो बिल्कुल ऑयस्टर कैचर नामक पक्षी में अधिप्रसम निर्मुक्तक सुपर नॉर्मल रिलीजर व्यवहार पाया जाता है कि ऑयस्टर कैचर जो है अपने अंडों को छोड़कर बड़े अंडों को सहना स्टार्ट कर देता है। सुपर नॉर्मल रिलीजर्स आप यहाँ पर याद रखेंगे। संकेत उद्दीपन, साइन स्टिमुलाई, सहजात निर्मुक्ति क्रियाविधि, नेट रिलीजिंग मैकेनिज्म तथा फिक्स्ड एक्शन पैटर्न में परस्पर संबंध का क्रम है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो सबसे पहले संकेत स्टिमुलाई दिया जाएगा, फिर आईआरएम होगा या इननेट रिलीजिंग मैकेनिज्म होगी, फिर एक्शन स्पेसिफिक एनर्जी की हम बात करेंगे और फिर जो है वो फेप का प्रदर्शन किया जाएगा। तो बिल्कुल आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका आंसर ए ही राइट हो जाएगा, ए वाला राइट हो जाएगा, बाकी के सारे ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएंगे। तो बिल्कुल आप डायरेक्ट याद कर लेंगे इसे, यही क्रम रहता है, sign sign stimuli, innate releasing mechanism, action specific energy और फिक्स्ड एक्शन पैटर्न। द्रव चालित फ्लड टॉयलेट मॉडल द्वारा समझाया जाता है। तो सबसे पहले तो जो द्रव चालित फ्लश टॉयलेट मॉडल है इसे देने वाले थे कॉनरेड लोरेंज, और इसके द्वारा सहजात निर्मुक्ति क्रियाविधि को आईआरएम को समझाया जाता है। आईआरएम शॉर्ट फॉर्म एएसई को या एफएपी को या उपरोक्त सभी को। तो बिल्कुल आप यहाँ पे ध्यान देंगे, इन सभी को हम इस मॉडल के द्वारा समझा सकते हैं। Flush toilet model Konrad Lorenz ने दिया है और इसमें ये बताया गया है कि जो फ्लश टॉयलेट की हम बात करें तो जब क्रांतिक स्तर पर वाटर बॉक्स में पानी पहुंच जाता है तो वो प्रेशर लगातार प्रेशर लगाने से जो वॉल्व होता है वो खुल जाता है और जो पानी है वो नल के अंदर आना चालू हो जाता है। तो यहाँ पर हम आईआरएम देख सकते हैं, एएसई देख सकते हैं और एफएपी भी देख सकते हैं। अनुक्रिया विशिष्ट ऊर्जा का धारणा को प्रस्तुत किया था। अनुक्रिया विशिष्ट ऊर्जा की धारणा को किसने प्रस्तुत किया था? अनुक्रिया विशिष्ट ऊर्जा यानी वही एएससी की धारणा। निकोटिन बर्जन ने, कॉनरेड लॉरेंज ने, वॉलेस क्रेग ने, कार्ल फ्रिश ने। तो बिल्कुल एएससी की धारणा देने वाले थे कॉनरेड लॉरेंज, बिल्कुल कॉनरेड लॉरेंज, इसे आप सही कर लेना, कॉन्टेड नहीं है, कॉनरेड है। तो कॉनरेड लॉरेंज जो है वो अनुक्रिया विशिष्ट ऊर्जा धारणा को प्रस्तुत करने वाले वैज्ञानिक थे। अभिप्रेरण की प्रावस्थाएं हैं उत्कंठित व्यवहार, निष्पादन व्यवहार, निष्क्रिय व्यवहार, उपरोक्त सभी। तो अभिप्रेरण सभी प्रावस्थाएं होती है। शिक्षित व्यवहार का लाभ है कि यह शीघ्र संपन्न होता है, प्रत्येक बार उसी प्रकार किया जाता है, जीवन काल के अनुभव पर आधारित होता है, प्रथम बार करने पर सही प्रकार से किया जाता है। तो बिल्कुल ये जीवन काल के अनुभव पर आधारित होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा स। संस्थापिक अनुकूलन पर सर्वप्रथम प्रयोग किए थे, तो संस्थापिक अनुकूलन पर सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले थे Ivan Pavlov, Charles Darwin, Konrad Lorenz, Karl von Frisch. तो इवान पावलोव।
इवान पावलोव के संस्थापिक अनुकूलन में प्रायोगिक जंतु था, तो बिल्कुल इवान पावलोव ने कुत्ते के ऊपर अपने प्रयोग किए थे, तो डायरेक्ट कुत्ते का वैज्ञानिक नाम आपको आना चाहिए गैस्ट्रोस्टियस एक्यूलेटस, कैनिस फैमिलियरिस, मकाका मुलेटा, एनएस प्लेटिरोक्रिंकस, तो आपका आंसर हो जाएगा कैनिस फैमिलियरिस। तो आपने ये प्रयोग भी देखा होगा इवान पावलोव का कि घंटी बजाकर कुत्ते के मुंह में लार का सिक्रेशन। आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की बात करते हैं, संतानीय अंकन पाया जाता है, तो संतानीय इम्प्रिंटिंग हम बात करेंगे इन्फेंट इम्प्रिंटिंग की। तो नवजात शिशु में, वयस्क जंतु में, अवयस्क जंतु में, उपरोक्त सभी में, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा नवजात शिशु में। संतानीय अंकन जो है वो नवजात शिशु में दिखाई देती है। सिंपल सा प्रश्न है। डॉक्टर सलीम अली ने प्रमुखता से प्राणी समूह के व्यवहार का अध्ययन किया, तो डॉक्टर सलीम अली को हम बर्ड मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं, तो बिल्कुल आपका आंसर बर्ड हो जाएगा, पक्षी हो जाएगा, डायरेक्ट आप आंसर लगा लेंगे। स्टीरियोटैक्सिक मशीन के द्वारा किस अंग की क्रियाविधि की जानकारी प्राप्त की जाती है? काफ़ी अच्छा प्रश्न है। फुफ्फुस की, मस्तिष्क की, वृक्क की या हृदय की? तो स्टीरियोटैक्सिक मशीन के द्वारा हम ब्रेन, मस्तिष्क की जानकारी प्राप्त करते हैं। वर्णिक क्षेत्र का संबंध है, दो प्रकार के क्षेत्र जो होते हैं, एक तो ब्रोकास क्षेत्र और वर्णिक क्षेत्र, दोनों आप याद रखेंगे। वाणी से, देखने से, सूंघने से, स्वाद से, तो इन दोनों का संबंध जो होता है वो वाणी से होता है। ब्रोका का एरिया भी आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ब्रोकाज एरिया, ये भी वाणी से रिलेटेड है। प्राणी की शांत मुद्रा में मस्तिष्क की ऑक्सीपिटल पाली से प्राप्त विद्युत तरंगों का प्रकार है। तो जब प्राणी शांत होता है, शांत मुद्रा में होता है, तो उस समय प्राणी के शरीर में अल्फा, बीटा, डेल्टा, थीटा, तो अल्फा जो तरंगे हैं वो उत्पन्न होती है, और सामान्य विचार की अवस्था में जो तरंगे आती है वो बीटा होती है। सामान्य विचार जब हमारे दिमाग में आते हैं तो बीटा तरंगे उत्पन्न होगी। और इसी प्रकार से डेल्टा की मैं बात करूं तो जो डेल्टा तरंगे हैं गहरी निद्रा में उत्पन्न होती है। डेल्टा तरंगों का जो संबंध होता है वो गहरी निद्रा से होता है, या शिशुओं में जागृत अवस्था में भी डेल्टा तरंगे उत्पन्न होती है। तो शिशुओं में जागृत अवस्था में और वयस्कों में गहरी निद्रा में ये उत्पन्न होती है। लेकिन अगर वयस्कों में जागृत अवस्था में ये उत्पन्न होती है तो इसका मतलब उस वयस्क में मानसिक तनाव पाया जाएगा। मैं डेल्टा तरंग की बात कर रहा हूँ। थीटा तरंग की अगर मैं बात करूँ तो नींद की प्रारंभिक अवस्था में व मानसिक तनाव की स्थिति में थीटा तरंगें उत्पन्न होती है। तो ये भी आप नोट डाउन कर लेंगे पेन कॉपी लेकर। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के आगे हम बात करते हैं, मानसिक रूप से विक्षिप्त प्राणियों में उपचार हेतु प्रयोग में लाए जाते हैं बेरियम के यौगिक, सिलिकॉन के चिप, लिथियम के यौगिक या टाइटेनियम यौगिक। तो बिल्कुल यहाँ पर लिथियम के यौगिक काम में लाए जाते हैं और लिथियम के यौगिक से उस मानसिक तनाव वाले या मानसिक विक्षिप्त वाले व्यक्ति का तनाव भी कम होता है लिथियम यौगिकों के प्रयोग के द्वारा।
आगे क्वेश्चन नंबर चालीस की बात करते हैं। निम्न उपकरण द्वारा मस्तिष्क के आंतरिक भागों की अवस्थिति ज्ञात की जाती है। सूक्ष्मदर्शी, ऑसिलोस्कोप, स्टीरियोटैक्सिक उपकरण और ईईजी। तो बिल्कुल यहाँ पर स्टीरियोटैक्सिक उपकरण हम आंसर में लगा देंगे। इस उपकरण के द्वारा मस्तिष्क के आंतरिक भागों की अवस्थिति ज्ञात की जाती है। क्वेश्चन नंबर 41 के आगे मैं बात करता हूँ। लिंग हार्मोन की सूक्ष्म मात्रा चूहे के मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस में इंजेक्शन द्वारा पहुंचाने पर लैंगिक एवं मात्रक व्यवहार का सर्वप्रथम अध्ययन किसने किया था? तो डियर स्टूडेंट्स, ये अध्ययन करने वाले आपके हो जाएंगे। ऑप्शन देखिए, फिशर 1956, मेलपिगी सत्रहवीं शताब्दी, बाल्बियानी या बालजियानी अठारह सौ इक्यासी या skinner. तो बिल्कुल आपका आंसर आप लगा देंगे फिशर ने ये प्रयोग किया था। निम्न हार्मोन चूहे के मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस में पहुंचाने पर यह जंतु जल पीने का व्यवहार प्रदर्शित करता है, दिखाता है। बिल्कुल क्वेश्चन आप पूरा कर लेना। तो टेस्टोस्टेरोन, एसिटिलकोलिन, एस्ट्रॉन, एपिनेफ्रिन, तो इसका आंसर हो जाएगा एसिटिलकोलिन को जब हम चूहे के मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस में पहुंचाते हैं तो चूहा जो है वो जल पीने का व्यवहार दिखाएगा। ये रिसेंटली असिस्टेंट प्रोफेसर जूलॉजी के एग्जाम में भी पूछा गया प्रश्न है। निम्न द्वारा मस्तिष्क के विभिन्न क्षेत्रों के क्रमवार कांटों के प्रतिबंधों का निर्माण होता है। Computerised tomography, magnetic resonance imaging, sonography, EEG. तो बिल्कुल कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी इसका आंसर हो जाएगा। सीटी स्कैन मस्तिष्क के विभिन्न क्षेत्रों के क्रमवार कांटों का प्रतिबिंब बनाती है। मधुमक्खी के रानी प्रभेद की विशिष्ट ग्रंथियां द्वारा स्रावित हार्मोन अल्फा कीटोडेकानोइक अम्ल है, ग्रंथि का नाम है। यानी ये मधुमक्खी की कौन सी ग्रंथि से स्रावित होता है? मैंडिबुलर ग्रंथि से, आंतरिक ग्रंथि से, ड्यूफोर ग्रंथि से या पौनस ग्रंथि से? तो बिल्कुल ये मैंडिबुलर ग्रंथि से स्रावित होने वाला फिरोमोन है। फिरोमोन के प्रभाव को समझने के लिए बोनेट नामक वैज्ञानिकों ने कौन से प्राणियों पर प्रयोग किए थे? तो फिरोमोन्स के प्रभाव को समझने के लिए बोनेट ने मधुमक्खी, गोंगो, चींटी, ततैया पर, तो बिल्कुल आंट्स पर अपने प्रयोग किए थे, चींटियों पर अपने प्रयोग किए थे। और उन्होंने देखा कि चींटियां जो है, एक शक्कर का दाना जहाँ पर होता है तो वहाँ पर एक चींटी पहले आती है और धीरे धीरे वहाँ पर बहुत सारे चींटियों के झुंड आ जाते हैं। तो ये अध्ययन बोनेट ने किया था। मादा शलभों पर लिंगाश्रण के प्रयोग करने वाले वैज्ञानिक का नाम आपको बताना है। तो मादा शलभों पर लिंगाश्रण के प्रयोग, आकर्षक, आकर्षित करो और मारो, ये प्रयोग करने वाले वैज्ञानिक थे जीन हेनरी फेब्रे। यानी मादा शलभों को लिंगाश्रण के लिए इन्होंने आकर्षित करने वाले प्रयोग किए थे ताकि उन्हें आसानी से मारा जा सके। तो जीन हेनरी फेब्रे ने मादा शलभों पर लिंगाश्रण के प्रयोग करने का काम किया था।
नौस नौफ की ग्रंथियाँ पाई जाती है तो आप यहाँ पर देखेंगे कुत्ते में, चूहे में, मधुमक्खी में, और एक ऑप्शन आप और लगा लीजिए आंट्स में। तो नौस नौफ की जो ग्रंथियाँ हैं स्टूडेंट्स वो मधुमक्खी में पाई जाती है। आपका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। और ये नौस नौफ की ग्रंथियाँ मधुमक्खियों में छठे सातवें उदर खंड की इंटरमेम्ब्रल ऑर्थोडियल मेम्ब्रेन के यहाँ पाई जाती है और ये मैथुनी क्रिया के लिए नर को आकर्षित करने के लिए फेरोमोन छोड़ती है नौस नौफ की ग्रंथियाँ। मानव में पसीने से पृथक किया गया फेरोमोन है अल्फा कीटो डेकानोइक अम्ल, जीप्लूर, अल्फा एंड्रोस्टेनॉल या कोपुलिन। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट आंसर लगाएंगे अल्फा एंड्रोस्टेनॉल मानव के पसीने से पृथक किया गया फेरोमोन है। अल्फा कीटो डेकानोइक एसिड अभी हमने देखा है, इसे मैंडिबुलरी ग्रंथियाँ छोड़ रही थी। जीप्लूर की हम बात करते हैं, ये जिप्सी मॉथ से सिक्रेट किया जाता है और कोपुलिन जो है वो फीमेल रिसस मंकी के योनि के द्वारा सिक्रेट किया जाता है कोपुलिन। अफ्रीकन हाथी अपनी जिस ग्रंथि को सूंड से रगड़कर फेरोमोन का स्रावित कराता है वो है abdominal gland, thoracic gland, anal ग्रंथि या टेम्पोरल ग्रंथि। तो बिल्कुल आप टेम्पोरल ग्रंथि यहाँ पर लगा देंगे। फेरोमोन्स पर सबसे अधिक अनुसंधान किस प्राणी पर हुए हैं? शलभ पर, चींटी पर, मधुमक्खी पर, ड्रोसोफिला पर। तो फेरोमोन्स पर सबसे ज़्यादा अनुसंधान शलभ या मौत पर हुए हैं। शहद जैसी गंध प्राणियों में पाई जाती है जो इनमें विशिष्ट फेरोमोन प्रभाव दिखाती है। बिल्कुल शहद जैसे जो गंध है वो हाथियों में पाई जाती है। तो डायरेक्ट आप आंसर लगा लेना इसका हाथी। मानव में फेरोमोन्स ग्रहण करने वाला अंग है organ of Corti, hypothalamus, vomeronasal अंग और मेडुला ऑब्लोंगेटा। तो बिल्कुल मानव में फेरोमोन्स को ग्रहण करने के लिए हमारे जो ऑल्फैक्टरी संवेदांग वो जिम्मेदार है और उन्हें हम वोमरोनोजल अंग भी बोलते हैं। तो वोमरोनोजल अंग यहाँ पर हो जाएंगे। फेरोमोन्स के उपयोग हैं नाशी कीटों से सुरक्षा करना, प्रोटेक्शन फ्रॉम पेस्ट, एग्रेशन, आक्रामक व्यवहार, पथ संकेतक, ट्रेल सब्सटेंस, उपरोक्त सभी। तो सभी आंसर आपका आ जाएगा। जंतुओं में पारस्परिक संचार होता है दृक एवं श्रवण संचार, रासायनिक संचार, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बिल्कुल उपरोक्त दोनों, दृक एवं श्रवण संचार भी होता है, रासायनिक संचार भी होता है। क्वेश्चन नंबर 55 की हम बात करते हैं। फेरोमोन की रासायनिक प्रकृति होती है निम्न आणविक भार के सरल कार्बनिक यौगिक, उच्च आणविक भार के जटिल कार्बनिक यौगिक, निम्न आणविक भार के सरल कार्बनिक अकार्बनिक यौगिक, उच्च आणविक भार के जटिल अकार्बनिक यौगिक। तो ये निम्न आणविक भार के सरल कार्बनिक यौगिक होते हैं फेरोमोन्स। रेशम कीट का फेरोमोन है, जिप्लोर जिप्सी मोथ का है, बॉम्बिकोल, बिल्कुल बॉम्बिकोल आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा, रेशम कीट का फेरोमोन है। फार्मिक अम्ल चींटियाँ छोड़ती है, टर्पिन एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट है प्लांट के अंदर। पथ प्रदर्शक फेरोमोन है, टर्पिन, बॉम्बिकोल, जीप्लूर, फार्मिक अम्ल। तो चींटियाँ जो है वो पथ प्रदर्शक फेरोमोन छोड़ती है, फार्मिक अम्ल हो जाएगा और आंट्स के अंदर ये पाया जाता है।
निम्नलिखित में सामाजिक प्राणी है घोड़ा, ड्रोसोफिला, सर्प, हिरण। तो बिल्कुल आपका हरिण या डियर जो है वो सामाजिक प्राणी होता है इन सभी में से। निम्न सामाजिक प्राणी में बहुरूपता पाई जाती है, दीमक में, मधुमक्खी में, मृग में, दोनों ए एंड बी दोनों। तो ए एंड बी दोनों हो जाएंगे। दीमक में भी आपको बहुरूपता दिखाई देगी, बहुत सारे रूप होते हैं, और हनी बी में भी दिखाई देती है, आपको पता ही है, worker honey bee, drone, queen. मधुमक्खी के समाज में पाए जाने वाले प्रभेद हैं राजा रानी सिपाही, king queen soldier, king soldier workers, queen workers soldier, queen drones and workers. तो क्वीन ड्रोन एंड वर्कर्स मधुमक्खी के समाज में पाए जाने वाले प्रभेद होते हैं, स्ट्रेन होते हैं। मधुमक्खियों में संचार का प्रमुख माध्यम है फेरोमोन्स, हार्मोन्स, एलोमोन्स, सूर्य की किरणें। तो बिल्कुल संचार का प्रमुख माध्यम मधुमक्खियों में जो होता है वो है, तो बिल्कुल आप यहाँ पर आंसर लगा देंगे, मधुमक्खियों में संचार का जो प्रमुख माध्यम है वो फेरोमोन्स हो जाएंगे, आपका आंसर ए हो जाएगा। इसके अलावा मधुमक्खियों में सूर्य की स्थिति के द्वारा भी सन कंपास ओरिएंटेशन भी मधुमक्खियों में पाया जाता है और उसके सूर्य की स्थिति के आधार पर ये भोजन स्रोत का पता राउंड डांस और वेगल डांस के द्वारा करती है। तो यदि भोजन स्रोत जो है वो 100 मीटर की दूरी पर होता है तो मधुमक्खियों के द्वारा गोल डांस, सर्कुलर डांस किया जाता है, और अगर 100 मीटर की अधिक दूरी पर भोजन होता है तो वेगल डांस मधुमक्खियों के द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पर आप आंसर लगा देंगे, मधुमक्खियों में संचार का जो प्रमुख माध्यम है वो फेरोमोन्स होते हैं, हार्मोन्स नहीं होंगे, एलोमोन्स नहीं होंगे और सूर्य की किरणें भी नहीं होगी। मधुमक्खी कौन से प्रकार का जीव है? सामाजिक प्रकार का, सामाजिक कल्प प्रकार का, सुसामाजिक प्रकार का, सामाजिक प्रकार का, सामाजिक। तो बिल्कुल you social जीव है, सामाजिक सुसामाजिक प्रकार का जीव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 की हम बात करते हैं। मधुमक्खी के प्रभेदों में बांझ मादाएं होती है। मधुमक्खी के प्रभेदों में बांझ मादाएं कौन होती है? रानी, ड्रोन, श्रमिक। तो श्रमिक जो होती हैं वो बांझ मादाएं हैं, ड्रोन्स जो होते हैं वो मेल होते हैं। श्रमिक मधुमक्खी के उदर के पिछले चार खंडों के अधर में पाई जाने वाली रचना है, तो पिछले चार खंडों के अधर में मोम ग्रंथियां पाई जाएगी। डायरेक्ट आप आंसर लगा देंगे। हरिणों के पारस-, पारंपरिक दुश्मन है गिद्ध, भेड़े, रीछ, बी व सी दोनों। तो जो हरिण हैं उनके पारंपरिक दुश्मन जो होते हैं वो रीछ होते हैं, बियर होते हैं। तो आप आंसर यहाँ पर रीछ लगा लेंगे। लोरिस एवं लेमूर समूह के प्राणी हैं मार्मोसेट्स, प्रोजोमियंस, ऑरंगुटान्स, एंथ्रोपोइड्स। तो एंथ्रोपोइड्स में तो गोरिल्ला आते हैं, प्रोजोमियंस यहाँ पर आंसर हो जाएगा। प्रोजोमियन में लोरिस और लेमर्स, लीमर्स आते हैं जो मेडागास्कर टापुओं पर मिलते हैं। वानरों में एक दूसरे के बाल संवारने के क्रम को क्या कहते हैं? तो इससे हम grooming, dominance, altruism, sexual behaviour, तो ग्रूमिंग बोलेंगे। सिल्वर बैक पीठ पाई जाती है। सिल्वर बैक पीठ जो है वो chimpanzee में, बबून में, गोरिल्ला में, रिसस मंकी में, तो इसका आंसर हो जाएगा सिल्वर बैक पीठ जो है वो Gorilla में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन के आगे हम बात करते हैं। ग्रेयर के अनुसार सामाजिक व्यवहार के तत्व है समुदाय में रहना, पारम पारस्परिक संचार, श्रम विभाजन, उपरोक्त सभी, तो सभी हो जाएंगे यहाँ पे आपका आंसर। कशेरुकियों में पारस्परिक पहचान के कारक आयु तथा लिंग, क्षेत्रीय अधिकार एवं दैहिक परिमाण, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो दोनों आपका आंसर लगा लेंगे आप। विल्सन के सामाजिक व्यवहार के शिखर हैं निवही, निम्न कशेरुकियों निवही कीट, बिल्कुल इनमें सामाजिक व्यवहार दिखाई देता है, स्तनीय एवं मानव में दिखाई देता है, या तथा वह दोनों केवल वह तो दोनों ही हो जाएगा। रैखिक प्राबल्य श्रेणीबद्ध समाज के संकलित सदस्यों को निम्न प्रकार से संबोधित करते हैं। तो रैखिक प्राबल्य श्रेणीबद्ध समाज में हम तीन प्रकार के जीव देखते हैं। एक तो सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होता है, एक मध्यम प्रकार का, और जो सबसे निम्न प्रकार का प्रभावशाली होता है उनके लिए हम अल्फा बीटा गामा यूज करते हैं। सबसे ज़्यादा प्रभावशाली अल्फा द्वारा निरूपित किया जाएगा, फिर उससे कम बीटा द्वारा, फिर सबसे कम गामा के द्वारा। क्षेत्रीय व्यवहार के विकास एवं नियमन के अभिलक्षण है सीमित स्रोतों की उपस्थिति, सीमित स्रोतों का बचाव, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त दोनों आपका आंसर हो जाएगा क्षेत्रीय व्यवहार के विकास के लिए। सबसे बड़ी भारतीय मधुमक्खी है, सबसे बड़ी भारतीय मधुमक्खी एपिस डोरसेटा रॉक बी हम जिसको बोलते हैं, वो आपकी सबसे बड़ी मधुमक्खी हो जाएगी। रॉक बी आप इसका नाम याद रखेंगे। एपिस इंडिका भारतीय, इंडियन मोना बी है, एपिस फ्लोरी लिटिल बी के नाम से जानी जाती है, ये भी आप ध्यान रखेंगे एपिस फ्लोरिया। और एपिस मेलीफेरा जो है वो यूरोपियन बी के नाम से जानी जाती है। एक एपिस एडमसोनी और होती है जिसको अफ्रीकन बी के नाम से जाना जाता है, एपिस एडमसोनी। मधुमक्खी के एक नेव में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? पचास हज़ार से कम, पचास हज़ार से अधिक, दस हज़ार से कम या दस हज़ार से अधिक? तो बिल्कुल पचास हज़ार से अधिक होती है। मधुमक्खी के प्रत्येक नेव में होती है एक रानी, कुछ ड्रोन और अनेक श्रमिक, एक रानी अनेक ड्रोन अनेक श्रमिक, अनेक रानियां ड्रोन एवं श्रमिक, उपरोक्त सभी। तो एक रानी होती है, कुछ ड्रोन होते हैं और अनेक श्रमिक होते हैं, वर्कर बीज होती है। श्रमिक मधुमक्खी के कार्य पराग, मकरंद, रेजिन लाना तथा छत्ते का निर्माण करना, रानी को निश्चित करना, अंडे देना, उपरोक्त सभी। तो जो श्रमिक मधुमक्खियां उनका काम होता है पराग, मकरंद, रेजिन लाना और छत्ते का निर्माण करना। श्रमिक मधुमक्खी की अग्रटांग की संरचनाएं हैं पोलन ब्रश एवं spur, pollen brush, eye brush एवं antenna cleaner, pollen basket, pollen packer एवं पोलन कॉम, उपरोक्त सभी। तो श्रमिक तो मधुमक्खी की अग्रटांग पर पाए जाने वाली संरचनाएं पोलन ब्रश, आई ब्रश और एंटीना क्लीनर हो जाएगी। तो बी आप ऑप्शन लगा लेंगे। पोलन ब्रश और स्पर जो है ये मध्य टांग मिडिल लेग पर पाई जाती है, मिडिल पे मिलेगी। और पोलन बास्केट, पोलन पैकर और पोलन कॉम्ब जो है वो हिंड लेग पर पाई जाती है, पीछे वाली टांग पर मिलती है। रानी मधुमक्खी के अंडे देने की अधिकतम दर क्या है? तो रानी मधुमक्खी सौ अंडे प्रतिदिन देती है, एक अंडा एक हज़ार, दस अंडे तो एक हज़ार अंडे प्रतिदिन दे सकती है। तो आपका आंसर हो जाएगा स। बहुनर द्विलैंगिक गुट के सदस्य होते हैं वयस्क नर, वयस्क मादाएं, विभिन्न आयु के शिशु और उपरोक्त सभी। तो बहुनर द्विलैंगिक गुट में सभी मिलते हैं। बहुनर द्विलैंगिक गुट जो है वो रिसस मंकी में पाया जाता है, ये भी आप ध्यान देंगे। और एक नर द्विलैंगिक गुट जो है वो हनुमान लंगूर में मिलता है। मृग के सामाजिक संगठन में व्यवहार व्यवस्था होती है, तो मृग में मुख्य रूप से मातृ सत्तात्मक व्यवहार पाया जाता है। ये एक संगमनी बहुसंगमनी दोनों ही होते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा दोनों, मोनोगेमस और पॉलीगेमस दोनों होते हैं। यानी एक नर एक मादा के साथ रहता है, या कोई एक जो सेक्स है वो बहुत सारे सेक्स के साथ रह सकता है कोई भी, तो उसको हम पॉलीगेमस बोलेंगे। हनुमान लंगूर के एकल नर द्विलैंगिक सामाजिक गुट में निम्न सदस्य होते हैं। प्रबल नर होता है, वयस्क एवं अल्प वयस्क मादाएं होती है, विभिन्न आयु के शिशु होते हैं। बिल्कुल उपरोक्त सभी यहाँ पर पाए जाएंगे। The expression of the emotion in man and other animals नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? The expression of the emotions in man and other animals, बिल्कुल इस पुस्तक को लिखने वाले आपके हो जाएंगे चार्ल्स डार्विन। आप आंसर लगा लेंगे चार्ल्स डार्विन। जहाँ सजातीय सदस्यों की संतति की देखभाल की जाती है ऐसे जीव हैं, तो सजातीय सदस्यों की संतति की देखभाल जहाँ की जाएगी उन्हें हम क्वासी सोशल या सामाजिक कल्प जीव बोलेंगे। जब विशिष्ट जंतुओं के समाज में अन्य जाति के जीव भी साथ रहे तो इसे क्या कहते हैं? तो विशिष्ट जंतुओं के समाज में अन्य जाति, तो इसे हम बिल्कुल इंटर स्पेसिफिक बोलेंगे, अंतर्जातीय सामाजिक बोलेंगे। अंतर्जातीय सामाजिक नहीं बोल सकते, दोनों नहीं हो सकते, तो आपका आंसर हो जाएगा ए। दीमक में एक कीट दूसरे के मुख में भोजन डालता है, ये वाला प्रश्न भी Rpsc में पूछ लिया गया है असिस्टेंट प्रोफेसर 2014 की जूलॉजी की परीक्षा में। तो दीमक में एक कीट दूसरे के मुख में भोजन डालता है, या एक कीट के द्वारा दूसरे कीट के मुख में भोजन पहुंचाना क्या कहलाता है? तो इसे हम पोष नियमता नियमता बोलते हैं, ग्रूमिंग बोलते हैं, प्रभाविता बोलते हैं, अल्ट्रुइज्म बोलते हैं। तो इसे हम ट्रोफोलैक्सिस, ट्रोफोलैक्सिस कहते हैं। यह आपका आंसर हो जाएगा। मैथुन हेतु नर व रानी मधुमक्खी की उड़ान को क्या कहते हैं? तो मैथुन हेतु नर एवं रानी मक्खी की उड़ान नप्टियल फ्लाइट कहलाती है। अल्ट्रुइज्म दोनों या कोई नहीं, तो बिल्कुल नप्टियल या कामद उड़ान कहलाती है। मधुमक्खी के श्रमिक के मुखांग प्रकार किस प्रकार के होते हैं? मुखांग तो चेविंग और लैपिंग टाइप के, चेविंग कटिंग टाइप के, चेविंग सेकिंग टाइप के या सभी, तो चेविंग और लैपिंग टाइप के होते हैं। रानी मधुमक्खी को पोषक पदार्थ के रूप में खिलाई जाती है, किसान jelly, royal jelly, bee bread या सभी, तो बिल्कुल यहाँ पर रॉयल जेली उसको खिलाई जाती है। बी ब्रेड जो है वो श्रमिकों को, ड्रोन को खिलाई जाती है। Gorilla समूह से संबंधित है मार्मोसेट्स, प्रोजोमियंस, ओरंगुटान, एंथ्रोपॉइड्स से, पहले भी मैं बता चुका हूँ, एंथ्रोपॉइड में Gorilla आते हैं। हिरण के सींगों के निर्माण में कौन से तत्व की प्रमुख भूमिका होती है? तो हिरण के जो सींग है मुख्य रूप से वो कैल्शियम, सोडियम, कॉपर, फेरस, तो कैल्शियम से बने हुए होते हैं। वानरों में नए मुखिया के द्वारा पुराने मुखिया को अपदस्थ करने की जो घटना है उसे हम क्या बोलेंगे? टेक ओवर या अधीनीकरण, ग्रूमिंग, प्रभाविता या अल्ट्रुइज्म, तो बिल्कुल इसे हम टेक ओवर या अधीनीकरण कहते हैं। रिसेस वानरों के समाज का स्वरूप कैसा होता है? तो अभी मैंने रिसेंटली पिछले क्वेश्चन में बताया है, बहुनर द्विलैंगिक होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा बहुनर द्विलैंगिक। ए आप ऑप्शन में लगा देंगे।
एक नर द्विलिंगी जो है ये हनुमान लंगूर में पाया जाता है। प्राणी व्यवहारिकी में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए नोबेल प्राइज किसे दिया गया? कॉनराड लोरेंज को, कार्ल वॉन फ्रिश को, निकोटिन बर्जन को या सभी को? तो सभी को दिया गया। तीनों फेमस इथोलॉजिस्ट हैं और तीनों को नोबेल प्राइज दिया गया था। एनिमल इंटेलिजेंस पुस्तक के रचयिता कौन है? तो एनिमल इंटेलिजेंस पुस्तक के रचयिता डार्विन, रोमेनिज, लेमार्क, लॉरेंस। तो रोमेनिज जो डार्विन के शिष्य रहे हैं, रोमेनिज, जे जे रोमेनिज, वो एनिमल इंटेलिजेंस पुस्तक के रचयिता हैं। The integrative action of the nervous system पुस्तक किसने लिखी? डार्विन ने, रोमेनिज ने, लेमार्क ने, सी एस शेरिंगटन ने। तो शेरिंगटन ने नर्वस सिस्टम वाली किताब लिखी थी, integrative action of the nervous system. Mental evolution in animals book लिखने वाले कौन थे? तो मेंटल एवोल्यूशन इन एनिमल्स लिखने वाले जो थे डार्विन, रोमेनिज, लेमार्क या लॉरेंस। तो ये भी आपके रोमेनिज आप लगा लेंगे, मेंटल एवोल्यूशन इन एनिमल्स किताब लिखने वाले थे। एनिमल बिहेवियर बुक किसने लिखी? तो animal behaviour book Darwin, Romanes, Lamarck या निकोटिन बर्जन। तो ये बुक लिखने वाले थे निकोटिन बर्जन। साइन स्टिमुलस के बारे में सबसे पहले किसने बताया था? डार्विन ने, रोमेनिज ने, लेमार्क ने, निकोटिन बर्जन ने। तो साइन स्टिमुलस के बारे में भी, चिन्ह उद्दीपन के बारे में भी निकोटिन बर्जन ने बहुत सारे प्रयोग किए थे और इन्होंने बताया था साइन स्टिमुलस के बारे में। Man meets dog and on aggression, man meets dog and on aggression किताबों को लिखने वाले कौन थे? तो King Solomon rings, man meets dog और ऑन एग्रेशन, ये तीन किताबें कॉनराड लॉरेंस ने लिखी थी, जिन्हें हम फादर ऑफ Ethology भी बोलते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये सौ प्रश्न मैंने Ethology से बनाए हैं और आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की है और मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को बिल्कुल यहाँ से Ethology समझने में मदद मिलेगी। अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
पापा इसको खोलो ना।